जो जो केट्स सोनु हम तितलीो को बहुत परिशान करता है बहुत शैतान लड़का है इससे बच कर रहना होगा बेहनों तुम इससे बच कर रहना तुम मैं तितली जरूर पकड़ूंगा सोनु अगले दिन अपना लंच बोक्स लेकर आया और जब तितली फूल पर बैठी तो उसे धोके से पकड़ लिया आहा, आथ तुम मैंने तितली को पकड़ लिया मजाएगा, मजाएगा सोनू बहुत खुश था, वह नाचने लगा कुछ देर बात, जब उसने अपने डब्बे को खोला तब उसने देखा कि बेचारी तितली उसमें बहुत थीरे थीरे सास ले रही है अरे, ये तुम्हें क्या हुआ, मैं अभी तुम्हारे लिए पानी लाता हूँ सोनू रोने लगा, और जट पड़ पानी लाकर तितली को पिलाया मगर तब भी तितली ने पानी नहीं पिया और वह घबराती हुई नजर आई अरे, ये तुम्हें क्या हो गया, अरे, ये क्या हो रहा है आज तो मैंने तितली को पकड़ लिया, मगर शाय तितली बिमार है ओह, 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 तितली तुम्हें क्या हो गया कुछी देर बाद तितली उठ गई अब मैं ठीक हूँ, जोनू, रोना बन करो लेकिन, लेकिन मुझसे, मुझसे वादा करो अब कभी तुम किसी तितली को कहीं बन नहीं करोगे कभी नहीं पकड़ोगे, वादा करो वगर क्यों, अरो चाड़क तुम ठीक कैसे हो गई सुनू, हम तितलीयों का शरीर बहुत नाजुक होता है हमें अगर कोई छूता है, तो हमारे पंक नार्जुक हो जाते हैं और तूटने लगते हैं और तुमने तो मुझे डब्बे में ही बन कर दिया मैं बिना सांस लिए कैसे रह सकती हूँ तुम ही बताओ, क्या तुम बिना सांस लिए जिन्दा रह सकते हो अगर कुछ तेर और तुम मुझे इस डब्बे में बन रखते तो शायद आज मैं जिन्दा नहीं बचती ये तो मैंने कभी नहीं सोचा सौरी तितली, मुझे माव करो अब मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा कभी किसी तितली को नहीं पकड़ूँगा तुम ठीक हो न? हाँ, मैं ठीक हूँ और उस दिन के बाद सोनू ने अपनी शैतानी छोड़ तितली उसे प्यार करना शुरू कर दिया कभूतर, चीटी और तोता एक समय की बात है एक कभूतर था, उसे उड़ना नहीं आता था उड़ने से बहुत डरता था सब कभूतर उसने बहुत परिशान हो गए थे पास ही में एक शरार्ती तोता वहां रहता था वह हमेशा कभूतर को चिड़ाता रहता तुम कितने डर पोखो, कैसे हो तुम? तुम है तो उड़ना भी नहीं आता कभूतर चुप चाप तोते की बात सुनता रहा तोता रोज उसे परिशान करता और कभूतर रोज जाड़ियों में छिप कर बैठ जाता एक दिन चीटी ने कभूतर को देखा तब चीटी ने कहा तोस कभूतर क्या हुआ तुम यहां किस लिए छिपे हो? तुम तो उड़ सकते हो तो यहां जाड़ियों में क्या कर रहे हो? किस से डर रहे हो? चीटी जी बास ही में एक दुष्ट तोता मुझे परिशान कर रहा है मैं उसी से छिप के बैठा हूँ चीटी ने कभूतर को समझाते हुए कहा तेखो कभूतर तुम कब तक उस तोते से डर कर रहोगे? यहां जाड़ियों में छिपे रहोगे तुम उड़ सकते हो, कोशिश तो करो ठीक है, मैं उड़ने की कोशिश करता हूँ मगर सच कहूँ, मुझे बहुर डर लगता है कहीं मैं गिर न जाओ ऐसा कुछ नहीं होगा तुम्हें होसले और हिम्मत से काम लेना होगा भगवान ने तुम्हें सुन्दर सुन्दर पंक दिये हैं वो तुम्हारी मदद करेंगे उड़ने की कोशिश करो दोस्ट कभूतर उड़ने की कोशिश करने लगा वह उड़ता और नीचे गिर जाता उसने कई बार कोशिश की मगर वो इसी तरह गिरता रहा मगर इसी प्रयास के दोरान कुछ समय वाद वह उड़ने लगा और धीरे धीरे फैं उची उड़ान भी बरने लगा उसे बहुत खुशी हुई और वो खुच से कहने लगा अरे मैं तो उड़ रहा हूँ मैं तो ऐसे ही डरता था आज चीटी की सलाह की वजह से मैं उड़ पा रहा हूँ उसी ने मेरा हांसला बढ़ाया है वो मेरी सच्ची दोस्त है तो तेने जब कभूतर को उर्था हुआ देखा तो उसने कभी उसे परिशान नहीं किया कभूतर और चीटी पक के दोस्त बन गए और रोज एक दूसरे से मिलते और बहुत खुश रहते कभूतर को फिर किसी ने कुछ भी नहीं कहा वह मजे से बिना डर के अपने डर पर जीत पाकर जीने लगा पढ़ाकू उल्लू जंगल में एक मंदिर के पास एक उल्लू रहता था जिसे किताबे पढ़ने का बहुत शौक था वो अच्छी अच्छी मंदिर से किताबें उठा था और उन्हें पढ़ता असल में वो किताबें पढ़ता नहीं था केवल किताबें पढ़ने का दिखावा करता था और जंगल के सभी लोगों को डराता था मुझे बहुत ग्यान है मैं सब कुछ पता सकता हूँ सच? सच? ऐसा है क्या? कोयल को छोड़कर बाकी सभी जंगल के जानवर जाते थे? कोई बात नहीं मैं तुम्हारी समस्या का समाधान करूंगा उल्लू को दिन प्रती दिन अपने उपर घमंड होता जा रहा था एक दिन उल्लू मंदिर के बाहर एक पेड़ पर बैठा था उसकी आखें आधी बंध थी तभी वहां कोई अलाई मैं इस पेड़ पर बैठ चाती हूँ लेकिन इस पेड़ पर तो उल्लू भी है कोई बात नहीं बैठ ही जाती हूँ कोयल जोर-जोर सी गाना गाने लगी उल्लू को इस बात पर बहुत गुस्ता आया उल्लू ने आँख खोली और कहा ये कैसा गाना गा रही हो, अपना गाना बन करो उल्लू जी, आप कहीं और चले जाओ, मैं तो यहीं बैट कर गाना गाऊंगी उल्लू को बहुत गुस्सा आया, क्या तुम देखती नहीं, मैं अभी पुस्तक पढ़ रहा हूँ, मैं बहुत बुद्धी मान हूँ तुम्हारा गंदा सा गाना मैं और बरदाश नहीं कर सकता मुर्क उल्लू, आप मुझे नहीं बना सकते, मैं जानती हूँ, किताबे पढ़कर तो समझदार बनते हैं, मगर तुम बहुत गमंडी हो उल्लू को और गुस्सा आया, तुमने मुझे मुर्क कहा? तुम नहीं जानती, मैं पक्षियों में सबसे बुधिमान हूँ, और तुम मेरे साथ बहुस कर रही हो? तुमने मेरे काने का मजाक उड़ाया, केवल पुधिमान ही जानता है, कितना मधुर गाना गाती हूँ सिर्फ बुद्धीमान होने का नाटक करते हो तुम बुद्धीमान हो नहीं उल्लू को इतना गुसा आया कि उसने कोयल पर छपटा मारा लेकिन कोयल बहुत समझदार थी वह खुद पर मात खाने से पहले ही उड़ गई अच्छे व्यवहार का पता किताबों से नहीं बलकि हमारे व्यवहार से चलता है शिकारी को सीख एक बार एक शिकारी जंगल में शिकार करने जा रहा था तब ही उसको साप जमीन पर पड़ा हुआ दिखाई दिया शिकारी डर गया और साप को लाठी से पीटने लगा लेकिन साप ने शिकारी से कहा मुझे चोड़ दो अगर तुम मुझे माना चाहते हो तो तुम मुझे मार सकते हो लेकिन इससे पहले मुझे सभी से कुछ जानना है मेरी एक अंतिम इच्छा है शिकारी को अचानक साब पर दया आ गई और उसने कहा आखरी च्छा, क्या है तुम्हारी आखरी च्छा मैं जानना चाहता हूं कि मनुष्य किस प्रकार के होते हैं मगर उसमें तुम्हारी मैं कोई मदद नहीं कर सकता आप केवल मुझे कुछ देर के लिए जिन्दा छोड़ दीजे मैं कुछ जानवरों से इस बारे में जानना चाहता हूं ठीक है, मगर उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं ठीक है और इस तरहां शिकारी ने साब से वादा ले लिया कुछी देर बाद वहां से एक गाएं गुजरी साब ने गाएं से पूछा प्यारी गाएं, आप मुझे बताएं इंसान कैसा होता है, वह अच्छा होता है या बुरा गाएं ने जवाब दिया इंसान हमें पालते हैं मगर बतले में हम भी दोने दूद देते हैं लेकिन कभी हमारा शुक्रिया आदा नहीं करते शिकारी ने कहा हम बहुत मूर्ख हैं जो इस बूढ़ी गाएं की बाते सुन रहे हैं चलो साब, बस तुम्हें अपना जवाब मिल गया मगर ये सही जवाब नहीं है क्रेपिया आप हमें बताएं, इनसान के बारे में वो कैसा है और क्या सोचता है मैंने अपने जीवन में बहुत इनसान देखे कड़ी महनत करते हैं, लेकिन बदले में हमें केवल मारते हैं ये सुनकर शिकारी को बहुत बुरा लगा तुम इन लोगों की बाते मत सुनो, चाहो तो पेड से बात कर सकते हो, हम पेडों को पानी देते हैं ठीक है, पेड महराज आप मुझे बताईए, इनसान कैसे होते हैं और क्या सोचते हैं पेड ने जवाब दिया मैंने इनसान को फल, फूल और रहने के लिए चाया दी, लेकिन वह मेरी शाखाओं और लकणियों को काटता रहता है, मुझे जड से मिटा देता है जब शिकारी ने सभी की बात सुन ली, तब शिकारी ने साप से कहा हम इतने स्वार्थी हैं, साप आप जा सकते हो, मुझे तुम्हें मारने का कोई अधिकार नहीं मुझे सभी से माफी मांगनी चाहिए, चानवर और पेड तो हमारे रक्षक हैं और हम इन्हें काट डालते हैं और मारते हैं, साप वहां से जला गया सीख, हमें उन सभी के प्रति आभार करना चाहिए, जो हमारी मदद करते हैं